UTTAR PRADESH में डेंगू का कहर लगातार बढ़ रहा है और ऐसे में स्वास्थ्य विभाग निगरानी रखे हुए है, लेकिन तमाम लोग अभी भी बीमार पड़ रहे हैं। बात करेंगे ब्रजेश पाठक जी से, उप मुख्यमंत्री हैं UTTAR PRADESH सरकार के। सर, डेंगू फैल रहा है और कई ज़िलों से मौतों की भी खबरें आ रही हैं, कैसे नियंत्रित करेंगे?
असल डेंगू हमारे लिए चिंता का विषय है। अभी हम लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं। सभी जनपदों के मुख्य चिकित्सा अधिकारियों के हम सीधे संपर्क में हैं। वार्ड आरक्षित हैं, दवाई की कोई दिक्कत नहीं है। हम लगातार जांच का दायरा भी बढ़ा रहे हैं। लेकिन अगर पिछले वर्ष की तुलना में हम इस बार करें तो पिछले वर्ष अक्टूबर माह में हमारे पास सत्रह हज़ार मरीज़ थे लगभग, अभी हमारे पास चार हज़ार के लगभग मरीज़ हैं। पिछले वर्ष की तुलना में नियंत्रण हुआ है, लेकिन लखनऊ, प्रयागराज और जौनपुर में मरीजों की संख्या अधिक है। इन तीन जनपदों की संचारी रोग अभियान की हम समीक्षा करा रहे हैं और हमने अलग से रिपोर्ट मांगी कि इन तीन जिलों में ही क्यों डेंगू ज़्यादा पनपा। इसका मतलब है संचारी रोग अभियान में इन लोगों ने कोताही की है। रिपोर्ट आते ही हम अभियान में शिथिलता बरतने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने की तैयारी में हैं और दूसरा, रोकथाम के सारे उपाय किए जा रहे हैं। प्लेटलेट्स की कमी न होने पाए, ब्लड की कमी न होने पाए, सारे चिकित्सा जो इसके उपबंध हैं सब कुछ हमारे पास उपलब्ध हैं और हम हर तरह से तैयार हैं कि जो भी स्थिति आएगी उससे हम निपटेंगे। अब धीरे-धीरे डेंगू के केसेस कम हो रहे हैं। लखनऊ में आज केसेस कम हुए हैं, प्रयागराज में भी कम हुए हैं, इंटायर स्टेट में भी कम हो रहे हैं। आज का आंकड़ा भी दोपहर बाद आ जाएगा हमारे पास, हम आपको बताएंगे। लेकिन कोई ऐसी पैनिक जैसी स्थिति नहीं है। हर स्थिति से निपटने के लिए हम तैयार हैं। जो घटनाएं घटी हैं वो हमें दुखी करने वाली हैं, लेकिन उन घटनाओं में हमने देखा जिन मरीजों की डेथ हुई, कोई न कोई पहले से भी बीमारी उनको थी, जिस कारण ऐसी दुखद घटना हुई है। इसकी पुनरावृत्ति न हो, इसके लिए हम पूरी तरह से हर स्तर पर तैयारी करेंगे और ये घटनाएं हमारे लिए वास्तव में एक चुनौती है, इनको हम स्वीकार करते हैं और इस चुनौती से हम निपटेंगे।
मुख्यमंत्री जी ने भी बैठक ली थी और अधिकारियों को सख्त दिशा निर्देश दिए थे उन्होंने भी दो तीन दिन पहले कि डेंगू पे किसी भी तरह का जो है वो अगर लापरवाही होगी तो कार्रवाई की जाएगी।
हाँ, अवश्य माननीय मुख्यमंत्री जी लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं और उन्होंने भी हर स्तर पर चिंता व्यक्त करते हुए कार्रवाई करने के लिए कहा है। हम और हमारी टीम पूरी तरह से सक्रिय है। चिकित्सा विभाग में किसी भी स्तर पर कोई कोताही नहीं होने पाएगी।
आजम खां को कल सज़ा हो गई तीन, तीन वर्ष की, अब उनकी विधायकी भी दांव पे लग गई है। ऐसा माना जा रहा है कि अब उनकी विधायकी नहीं बचा पाएंगे, लेकिन जो ठीकरा फूट रहा है वो भारतीय जनता पार्टी के ऊपर फूट रहा है कहीं ना कहीं।
देखिए, समाजवादी पार्टी अपनी कुकृत्यों की वजह से खुद समाप्त होने जा रही है। गुंडे, माफिया, बदमाश, लफंगों को आगे करना, ऐसे लोगों को प्रश्रय देना जो बैड एलिमेंट्स हैं, जिनकी न कार्यों पर उनका अंकुश है, न वाणी पर अंकुश है, और ये उसी का परिणाम है कि माननीय न्यायालय ने निर्णय दिया है। निर्णय स्वागत योग्य है, हम सब उसका स्वागत करते हैं और इसका अक्षरशः पालन हम सब करेंगे।
एक आखिरी सवाल ये था कि कल मायावती जी का एक ट्वीट आया था, उन्होंने कहा कि राष्ट्रपति जो है वो दलित नहीं बन पाया आज तक, उसके लिए कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी जिम्मेदार है। इन लोगों ने कभी चाहा ही नहीं कि प्रधानमंत्री जो है वो दलित बने।
देखिए, पूरा देश जानता है कि भारत में आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जितना सम्मान बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को मिला, किसी ने नहीं दिया। जो पंच तीर्थ थे, चाहे मुंबई में हो, चाहे महू में हो, या जो है इंग्लैंड में उनके जो जहाँ उन्होंने पढ़ाई पढ़ी थी, ऐसे सभी पांच तीर्थों को उन्होंने उसको खरीदा, फिर मेंटेन किया और ये पंच तीर्थ आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बनवाए। जहाँ तक दलित समाज के व्यक्ति का सर्वोच्च पद पर आसीन करने का है, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, भारतीय जनता पार्टी ने ही, पिछली बार जो हमारे राष्ट्रपति महोदय थे वो भी UTTAR PRADESH से थे, कानपुर से थे, और आदरणीय रामनाथ कोविंद जी को देश की सर्वोच्च कुर्सी पर बैठाने का काम किया। और पूरा देश जानता है कि इस बार जब राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी का चयन हो रहा था, सब लोग सोच रहे थे कि कोई न कोई व्यक्ति आएगा, लेकिन आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसी आदिवासी महिला को कुर्सी पर बैठाया जो आज तक सोच भी नहीं सकते थे, जिनको विकास की मुख्यधारा से दूर रखा गया था, उनको देश की सत्ता का केंद्र बिंदु बनाने का काम एक आदिवासी बहन को आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है और पूरा देश प्रदेश जानता है। मैं कह सकता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी सर्वस्पर्शी सर्वग्राही पार्टी के रूप में देश में बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही है और हम सब मिलकर के प्रदेश को आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में गरीब कल्याण योजनाएं जन जन तक पहुंचाकर प्रथम नंबर पर लाने के लिए काम कर रहे हैं।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना ब्रजेश पाठक जी को, उन्होंने बड़ी ही बेबाकी से अपनी बात रखी और साफ तौर पर कहा कि देश में दलित राष्ट्रपति बनाने का काम अगर किसी ने किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने किया है और साथ ही साथ इस बार आदिवासी महिला को राष्ट्रपति के लिए आगे नाम लाया गया और राष्ट्रपति बनाया, बनाने में जो है वो अहम भूमिका निभाई गई। तो भारतीय जनता पार्टी सबके साथ, सबके विकास के साथ आगे बढ़ रही है और प्रदेश को एक दिन नंबर वन बनाकर रहेगी। कैमरामैन श्रवण कुमार के साथ सीमाब नकवी, भारत समाचार, लखनऊ।